Good morning students, welcome in our online classes, it's your math class Students, आज का हमारा topic है subtraction, क्या topic है आज का हमारा? Subtraction, subtraction का क्या meaning होता है? Minus, तो हम पहले subtraction को understood करते हैं यहाँ पे हमारे पास birds दिये गए है, हम count करते हैं 1, 2, 3, 4, 5 यहाँ पहरे पास कितने birds है, 5, next हमारे पास इन 5 birds में से 2 birds है, 1, 2 टू birds flew away, 2 birds हमारे पास क्या हो गए, उठ गए, यहाँ पहरे हमारे पास 5 birds से, 5 birds में से, हमारे पास जो 2 birds है, वो क्या हो गए उड़ गए next हमारे पास कितने birds बाकी बच गए 1, 2, 3 कितने birds हमारे पास रह गए 3 तो 5 में से 2 माइनस करेंगे तो हमारे पास क्या answer आएगा 3 5 में से 2 माइनस किया तो हमारे पास क्या answer आया 3 students clear ऐसे ही हम subtraction करेंगे page number 68 पे यहां पे हमारे पास tree है 1, 2, 3 4, 5 यहां पे हमारे पास total कितने trees हैं 5 trees है from 5 यहां पे हमारे पास कितने trees हैं 1, 2 take away 2 हमें 5 tree में से 2 tree लेनी है अगर हम 5 में से 2 tree लेंगे तो हमारे पास बाकी कितने tree बचेंगे यह हमने two tree जो हैं वो हम ले लेते हैं यहां पर हमारे पास total कितने tree बाकी बचेंगे one two three कितने tree रह गए हमारे पास one two three तो यहां पर हमारे पास क्या आएगा left over हमारे पास कितने tree रह गए three five में से two minus किया अगर हम five में से two काट देंगे तो हमारे पास कितने ट्री बचे थ्री ओके सुडेंट्स नेक्स जैसे यहां पे हमारे पास बुक्स है वान टू थ्री कितनी बुक्स है हमारे पास थ्री बुक्स है थ्री में से हमने कितनी बुक्स ली है वान हमने वान बुक ले ली है तो 3 में से अगर हम 1 बुक ले लेंगे तो हमारे पास कितनी बुक्स बचेंगी ये बुक हमने ले ली Next हमारे पास कितनी बुक्स बचेंगी 1, 2 कितनी बुक्स बच गई 1, 2 तो 3 में से अगर हम 1 काट देंगे 3 में से 1 माइनस करेंगे तो हुमारे पास बाकी कितनी बचेगे two, कितना बचेगा two, okay students clear तो students ऐसे ही आपने बाकी के सामज़ करने है Thank you students Stay home, stay safe